एक गाउं में मंगलू नाम का एक गरीब धोबी रहता था बिचारा जैसे तैसे लोगों के कपड़े धोखर अपना और अपनी बीवी मालती का पेट भरता था उसकी शादी को काफी साल हो गए थे पर उनकी कोई संतान नहीं थी मंगलू की बीवी हमेशा भगवान से यही प्रार्थना करती कि उसकी कोई अपनी संतान हो जाए पर ये तो उसका एक सपना ही रह गया बिचारी मालती पूरा दिन दूसरों के बच्चों को खिला कर अपना मन बहला थी अपनी पत्नी मालती को ऐसे देख मंगलू को बड़ा ही दुख होता था पर वो बिचारा कर भी तो क्या सकता था एक दिन जब मंगलू और मालती नदी किनारे बैठे कपड़े धो रहे थे तो उसे किसी बच्चे के रोने की आवाज आती है हां, आवाज तो मुझे भी आ रही है पर आखिर आ कांशे रही है वो दोनों इधर उधर देखने लगते हैं तो उन्हें नदी में दूर से टोकरी बहती हुई आती दिखती है बच्चे की आवाज उसी टोकरी में से आ रही होती है अजी वो देखो, मुझे लग रहा है कि ये आवाज उस टोकरी से आ रही है चलो, जल्दी से चल कर देखते हैं मालती और मंगलू जल्दी से उस टोकरी को रोकते हैं सच में उस टोकरी में एक छोटा सा बच्चा होता है जो शायद भूग की वज़े से बुरी तरह से रो रहा होता है एह भगवान, ये तो सच में किसी का बच्चा है पर इसको ऐसे टोकरी में किसने डाल कर यहां छोड़ दिया मालती उस रोते हुए बच्चे को बड़े प्यार से गोद में उठा लेती है और उसे गले से लगा लेती है ये बच्ची कितनी प्यारी है समझ नहीं आता कि कोई इतनी प्यारी बच्ची को कैसे छोड़ सकता है अब इस बच्ची का कोई तो है नहीं तो क्यों न हम इसे रख ले? नहीं माल्ती, ये तो गलत होगा ना जाने किसका बच्चा है? हम इसे कैसे रख सकते हैं? देखो, हमने इस बच्चे को कोई चुराया तो है नहीं हमने तो बलकी इसकी जान बचाई है इस बच्चे पर अब बस हमारा ये हक है और मैं ही इसे पालूँगी माल्ती मंगलू की एक बात नहीं सुनती और उस बच्ची को घर ले आती है वो उसे पूरा दिन खिलाती रहती है और उसे खूब प्यार करती है माल्ती उस बच्ची का नाम च्चाया रखती है और च्चाया के आने से उसकी जिन्दगी पूरी तरह बदल जाती है वो इतनी खुश पहले कभी नहीं थी एक तो पहले ही हमारे लिए खाने को नहीं है और अब उपर से हम छाया को कैसे पालेंगे मैं भूकी रह लूँगी पर छाया को किसी चीज की कमी नहीं होने दूँगी अगले तिन जब मालती चाया को आंगन में नहला रही होती है तो उसे चाया के गले में एक लॉकेट मिलता है ये तो बड़ा ही महिंगा लग रहा है लगता है ये बच्ची किसी अमीर घर की होगी पर मुझी क्या अब तो ये हमारी बच्ची है ना माल्ती चाय को नहलाई रही होती है कि तभी वहाँ पडोस की कमला आ जाती है और वो माल्ती को एक बच्ची को नहलाते देख बड़ी हैरान होती है अरे माल्ती ये बच्ची किसकी है किसका बच्चा चुरा लाई तू यह कैसी बात कर रही हो तूhm ये मेरी बच्ची है मतलब ये मेरी दूर की बहन की बच्ची है उस बिचारी का किसी हाथसे में दिहान थो गया इसलिए उसके परिवार ने इस बच्ची की जिमेदारी मुझे दे लिया अरे वाँ ये तू तेरे मन की हो गई दिन रात लोगों के कपड़े धोते और चाया की हर जरूरत पूरी करते वो खुद फटे कपड़े पहनते पर चाया को हमेशा सुन्दर सुन्दर कपड़े पहनाते खुद भूके रहते पर चाया को हर चीज खिलाते धीरे धीरे करके चाया पांस साल की हो जाती है और अब माल कैसी बात कर रही हो तुम मालती, तुम्हारे शरीर में इतना दर्द रहता है, तुम बिना दवाई के कैसे रह पाओगी, पैसों के बारे में तो सोचना भी मत, मैं, मैं कुछ और सोचता हूँ अब मालती को दिन राथ शाया की पढ़ाई की चिंता सताने लगती है, मालती अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती है और शाया को इस्कूल में डलवाई देती है, देख शाया, आज तेरा इस्कूल में पहला दिन है, तु अच्छे से पढ़ाई करना और किसी के साथ शैतानी ठीक है मा, आप चिंता मत करो मालती अपने इलाज के पैसे छाया की पढ़ाई में लगा देती है और खुद तकलीफ सहती है मंगलू को ये बिलकुल अच्छा नहीं लगता पर मालती को तो छाया के आगे कुछ दिखता ही नहीं था एक दिन जब मालती बाहर आंगन में बैठी होती है तब ही वहाँ चाया स्कूल से रोती हुई आती है मालती उसे देख डर जाती है हे भगवान क्या हो गया मेरी बच्ची को चाया बिटी क्या हुआ तुम रो क्यों रही हो मा, आज मैं स्कूल में केर कई और मेरे कपड़े भट गए देखो, मेरे चूते भी भट गए मा अब मैं क्या पहनूगी अब मैं स्कूल कैसे चापाऊगी अरे पागल, तुझे ये सब सोचने की कोई जरुरत नहीं है मैं हूँ ना, एक काम कर तु जल्दी से कपड़े बदल ले और ये कपड़े मुझे देदे मैं अभी इसे सिल देती हूँ चाया कपड़े बदल कर फटे कपड़े मालती को दे देती है मालती सुई धागा लेकर उस कपड़े को सिलने बैठ जाती है कपड़े तो वो जैसे तैसे ठीक कर देती है पर जूते कुछ जादा ही फट चुके होते हैं जो ठीक भी नहीं हो रहे होते मालती रात को मंगलू से पैसे मांगने लगती है आज चाया के जूते फट गए हैं तो मुझे उसके लिए नए जूते लाने हैं आप मुझे कुछ पैसे दे दो अरे मालती घर में खाने को तो है नहीं और तुम पैसे मांग रही हो मैं तो बोल रहा हूँ उसे स्कूल से निकलवा दो क्योंकि मैं आगे इसकी फीस नहीं भर पाऊंगा नहीं ऐसे मत बोलो मैं खुद काम कर लूँगी पर मैं अपनी चाया को अच्छे से पढ़ाना चाहती हो मंगलू की ये बात सुनकर तो मालती को बहुत टेंशन हो जाती है वो पूरी रात ठीक से सो नहीं पाती वो किसे भी हाल में चाया को पढ़ाना चाहती है इसके लिए वो कुछ भी करने को तयार हो जाती है अगले दिन मालती मंगलू के धोबी घार जाने के बाद मालती चाया को स्कूल भेज कर काम ढूरने निकल पड़ती है गाउं में उसे कहीं काम नहीं मिलता इसलिए मालती को गाउं से बाहर जाना पड़ता है मालती को एक बहुत बड़ा घर दिखाई देता है जिसके गेट पर एक औरत खड़ी होती है वो औरत बड़ी ही खडूस, लालची और बत्तबीज होती है मालती उसके पास जाती है मेम साब, आपके पास कुछ काम मिलेगा क्या? नहीं, यहाँ कोई काम नहीं है, तुम जो यहाँ से मेम साब, मैं कुछ भी काम करूँगी, आप बोलो तो मेरी छोटी बच्ची का सवाल है अगर मेरे पास पैसे कठे नहीं हुए तो मुझे उसे स्कूल से निकलवाना पड़ेगा उसके बाबा ने तो साफ मना कर दिया है कि उनके पास पैसे नहीं है पर मैं अपनी छाया को पढ़ाना चाहती हूँ हम्, यह अच्छा मौका है किसी से कम पैसों में काम करवाने का इसे रखी लेती हूँ वो औरत मालती को काम पर रख लेती है पर उससे इतने कम पैसों में खूब काम करवाती है मालती तो काम मिलने पर ही खुश हो जाती है और मन लगा कर उस घर में साफ सफाई का काम करने लगती है वो औरत मालती को जो पैसे देती है मालती उन पैसों से सबसे पहले चाया के स्कूल के जूते लेकर आती है ऐसे ही काम करते करते काफी दिन हो जाते है चाया खुब मन लगागर पढ़ाई करती है सालों बीच जाते हैं और अब चाया पढ़ लिखकर डॉक्टर बन जाती है उसके डॉक्टर बनने पर सबसे ज़्यादा खुशी मालती को होती है वो तो पूरे गाउं में खुशी से नाचने लगती है और सबको बताती है कि उसकी बेटी डॉक्टर बन गई है मेरा सपना आकिर पुरा हो ही गया अब आप दोनों को काम करने की कोई जरुरत नहीं है. ठीक है, कल मैं मेम साइब को जाकर मना कर दूँंगी. वैसे भी मुझे पता है मैं कैसे उस घर में मेम साइब का काम कर रही हूँ. उनके जैसा लालची और कंजूस इंसान मैंने नहीं देखा. क्यों न मैं भी आपके साथ उनके घर चलू हाँ हाँ बेटी क्यों नहीं ये तो बहुत ही अच्छी बात है अगले ही दिन मालती एक मिठाई का डिबा लेकर अपनी मेम साब के घर जाती है और चाया भी मालती के साथ जाती है मेम साब, मेम साब देखो मेरी चाया डॉक्टर बन गई अरे वा, ये तो बड़ी ही खुशी की बात है मुबारक हो चाया मेम साब जैसे ही चाया की तरफ देखती है तो उसकी नजर चाया की गले में पड़े हुए लॉकेट पर जाती है लौकिट देखते ही मेम साब के होश उड़ जाते हैं क्या हुआ मेम साब आप चुप क्यों हो नहीं कुछ नहीं बस ऐसे ही अच्छा मेम साब ये लो मिठाई और अब मैं चलती हूँ हाँ और अब कल से मैं काम पर नहीं आओंगी मेरी बेटी ने बहुत बड़ा घर लिया है शेहर में और अब हम उसी में रहेंगे और अब मैं काम नहीं क्या करूँगी ये तो वही है जिसे मैंने सालों पहले पानी में बहा दिया था मेरी बेटी ये तो डॉक्टर बन गई ये आंटी ऐसे क्यों बूल रही है मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई थी बेटी तुम लड़की थी इसलिए मैं तुमें रखना नहीं चाहती थी और तुमें एक टोक्री में डाल कर बहा दिया तो आज आपका प्यार कैसे जाग गया क्योंकि मैं डॉक्टर बन गई इसलिए माफ करना पर मेरी मा ये है जिन्होंने मुझे पाला पोसा बड़ा किया आपने मेरे साथ चुकिया वो माफी के काबिल ही नहीं है बेटी चलो मा चलो यहां से मेम साब को अपनी बेटी मिलकर भी कभी नहीं मिलती और उसे जिन्दगी भर उसे खोने का एहसास होता है जिस बच्चे को वो लड़की समझ कर बहा देती है वही लड़की डॉक्टर बन कर उसे एहसास करा देती है कि बेटी किसी से कम नहीं चाया अपने माबाब के साथ बहुत ही अच्छी जिन्दगी बिताने लगती है और कभी अपनी असली मा का नाम भी नहीं लेती